बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको मैं इस वीडियो लेक्चर के अंदर कॉजिटिव सेंटेंसेस का तीन टेंसेस यानी present continuous tense, past continuous tense और फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस के अंदर इस्तेमाल सिखाने जा रहा हूँ। आपको मैंने लेसन नंबर 61 के अंदर कॉजिटिव सेंटेंसेस का present indefinite tense, past indefinite tense और फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के अंदर इस्तेमाल सिखा दिया है। यहाँ पर तीनों कॉन्टिन्यूस टेंसेस के अंदर इसका इस्तेमाल आपको सिखाया जाएगा। आपने मेन हेडिंग लिखनी है causative sentences in all the twelve tenses और नीचे आपने तारुफ लिखना है। अगर उर्दू के फ़िक्रे में मौजूद सब्जेक्ट खुद से काम ना करे बल्कि किसी दूसरे शख्स से काम करवाए तो ऐसे फ़िक्रों को पॉजिटिव सेंटेंसेस कहा जाता है। इन फ़िक्रों की दो अकसाम होती हैं। नंबर एक, causative sentences with implied person. इन फ़िक्रों में उस शख्स का जिक्र किया जाता है जिससे काम करवाया जाए। नंबर दो, causative sentences without implied person. इन फ़िक्रों में उस शख्स का जिक्र नहीं किया जाता जिससे काम करवाया जाए। तफसील मंदरजा ज़ैल है। स्टूडेंट, ये आपको मैं 61 लेसन के अंदर बता चुका हूँ कि तारुफ क्या होता है कि ऐसे सेंटेंसेस जिनमें सब्जेक्ट खुद काम नहीं करता बल्कि किसी दूसरे शख्स से करवाता है, उन्हें पॉजिटिव सेंटेंसेस कहा जाता है। दो अकसाम होती हैं, एक causative sentences with implied person यानी वो जुमले जिनमें जिससे काम सब्जेक्ट करवाता है उसका जिक्र किया जाए उस शख्स का, और दूसरे causative sentences without implied person यानी वो जुमले जिनमें फ़िक्रों का सब्जेक्ट जिस शख्स से काम करवाता है उसका जिक्र नहीं किया जाता। तो मैंने आपको ये दोनों अकसाम पढ़ाना है। पहले मैं आपको पहली किस्म पढ़ा रहा हूँ यानी causative sentences with implied person. यहाँ पर आपको मैंने बताया तीनों कॉन्टिन्यूस टेंसेस के अंदर इसका इस्तेमाल सिखाऊंगा, तो आप हेडिंग लिखिए causative sentences with implied person in present continuous tense, past continuous tense and future continuous tense, lesson number 62 part one. अब आपने ये मेन हेडिंग लिखी, लेकिन तीनों टेंसेस को बारी बारी पढ़ाना है। आप लिखिए causative sentences with implied person in present continuous tense, यानी पॉजिटिव सेंटेंसेस का इस्तेमाल तीनों टेंसेस में बारी बारी सिखाऊंगा। ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस है। आप सब हेडिंग लिखें उर्दू में पहचान, नीचे लिखिए अगर उर्दू के फ़िक्रे में मौजूद सब्जेक्ट खुद से काम ना करे बल्कि किसी दूसरे शख्स से काम करवाए और जिस शख्स से काम करवाया जाए उसका फ़िक्रे में ज़िक्र किया जाए और फ़िक्रे के आखिर में प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस वाली निशानियाँ हों तो ऐसे फ़िक्रे प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस के causative sentences with implied person वाले होते हैं। स्टूडेंट, मैंने आपको ये जो उर्दू में पहचान लिखवाई है, ये यही है कि सब्जेक्ट खुद से काम नहीं करता, किसी दूसरे शख्स से करवाता है और जिस शख्स से काम करवाया जाए उसका जिक्र भी होता है। और जो प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस की निशानी आपको मैंने बताई थी, रहा है, रही है, रहे हैं, रही हैं, रहा हूँ, रही हूँ, रहे हो, रही हो, ये लेसन नंबर थर्टीन जब आ, मैंने आपको पढ़ाया था, उधर प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस पढ़ाया था, तो उसमें निशानी जो लिखवाई थी वही इधर निशानियाँ आएंगी फ़िक्रे के आखिर में। तो ऐसे जो फ़िक्रे होते हैं वो प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस के causative sentences with implied person वाले होते हैं। इस तरह के जुमलों की इंग्लिश किस तरह की जाती है, आप लिखिए हेडिंग स्ट्रक्चर्स, और ये सबसे पहले अफर्मेटिव सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर आपने लिखना है। लिखिए subject plus is am and are plus making plus object, bracket में लिखे implied person plus first form of verb plus rest of the sentence. Student, बात इस तरह के सब्जेक्ट के बाद आपको पता है कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस में इज एम आर आता है, फिर फर्स्ट फॉर्म I N G आता है, तो यहाँ पर पॉजिटिव वर्ब मेक को यूज करते हैं, उसी के साथ I N G लगाना है। फिर ऑब्जेक्ट उसको बनाते हैं जिससे काम करवाया जाए, यानी इम्प्लाइड पर्सन, और जो फिक्रे में काम करवाना है वो फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब के तौर पर आगे लिखकर आगे रेस्ट ऑफ द सेंटेंस यानी बाकी जुमला लिख देते हैं। नेगेटिव स्ट्रक्चर पे चलिए, subject plus is am and are plus not plus making plus object bracket में implied person plus first form of verb plus rest of the sentence. सिर्फ नेगेटिव सेंटेंसेस में इतना इसके स्ट्रक्चर में चेंज आया कि इज एम आर के बाद नॉट है, बाकी कोई चेंज नहीं आया। इंट्रोगेटिव स्ट्रक्चर पे चलिए, is am and are plus subject plus making plus object bracket में implied person plus first form of verb plus rest of the sentence plus question mark. Interrogative sentences में इज एम आर शुरू में आ गया, बाकी कोई चेंज नहीं आया। एंड में जाके हमने क्वेश्चन मार्क लगाया। डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर पे आ जाइए, वाई व्हेन वेयर हाउ और whom plus is am are plus subject plus making plus object bracket में implied person plus first form of verb plus rest of the sentence plus question mark. Students, why when where how और हुम ये सबसे पहले आएंगे जो भी जुमले में आए, फिर इज एम आर, फिर सब्जेक्ट, फिर मेकिंग, फिर ऑब्जेक्ट, फिर इम्प्लाइड पर्सन, फिर जो फिक्रे में मौजूद काम होता है फर्स्ट फॉर्म, फिर रेस्ट ऑफ द सेंटेंस और क्वेश्चन मार्क। ये आपको स्ट्रक्चर भी लिखवाए। इनके ऊपर बेस्ड अब हम जुमलों की प्रैक्टिस करने लगे। आप पांच जुमले उर्दू के मैं बोलूँगा और उनकी इंग्लिश खुद करके आपको मैं समझाऊंगा, आप गौर से सुनिए।
वो अपनी बहन से कपड़े इस्त्री करवा रहा है। देखिए ये रहा है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस है। इंग्लिश कैसे होगी? He is making his sister press his clothes. Student देखिए ही सब्जेक्ट आया, जिसने काम करवाना है, खुद नहीं करना। इज, एम एंड आर में से एक इज आया, फिर making first form I N G, फिर जिससे काम करवाया वो इम्प्लाइड पर्सन, उसको ऑब्जेक्ट बनाना है यानी हिज सिस्टर, और फिर जो फिक्रे में काम है वो फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब के तौर पर क्या, प्रेस यानी इस्त्री कराना, और आगे बाकी फिक्रा लिखा गया। इसी तरह सारे जुमले बनेंगे। सेकंड सेंटेंस पे आ जाइए। मैं अपने मुलाजिम से जूते पॉलिश नहीं करवा रहा हूँ। इंग्लिश सुनिए, I am not making my servant polish my shoes. Student देखिए, आई सब्जेक्ट, एम, फिर नॉट, फिर मेकिंग, फिर माई सर्वेंट जिससे काम करवाना है, और फिर polish first form of verb और आगे शूज। इंट्रोगेटिव सेंटेंस पे आ जाइए। क्या वो माली से पौधों को पानी दिलवा रहा है? इसकी इंग्लिश सुनिए, is he making the gardener water the plants. Is शुरू में आ गया, सब्जेक्ट ही आया, मेकिंग आया, और फिर आगे द गार्डनर जिससे काम करवाना है, फर्स्ट फॉर्म वाटर, पानी देना इसका मतलब है यहाँ पर, और आगे द प्लांट्स। नेक्स्ट सेंटेंस पे आ जाइए। तुम धोबी से कपड़े क्यों धुलवा रहे हो? देखिए जी English, why are you making the washerman wash your clothes. Student देखिए सब्जेक्ट खुद काम नहीं कर रहा है, यू, वो धोबी से काम करवा रहा है, तो सवालिया जुमला है, वाई शुरू में आया, फिर आर आया, फिर यू आया, फिर मेकिंग, और जो कपड़े धोने वाला है वॉशरमैन वो ऑब्जेक्ट बना, फिर कपड़े धोना फर्स्ट फॉर्म वॉश और आगे द क्लोथ्स। लास्ट सेंटेंस पे आ जाते हैं, कौन बावर्ची से खाना पकवा रहे हैं? इंग्लिश सुनिए, who are making the cook cook food. Subject इधर हु है, आर मेकिंग लगा, और फिर द कुक यानी बावर्ची, और फिर आगे फर्स्ट फॉर्म कुक पकाना, और आगे जो फूड है वो लिखा गया। स्टूडेंट याद रखिए ये जो मेक होता है ये पॉजिटिव वर्ब के तौर पर इधर यूज़ किया जाता है, और आगे जो फर्स्ट फॉर्म होती है उसमें मौजूद काम के मीनिंग को नॉर्मल मीनिंग से चेंज करता है। जैसे फर्स्ट सेंटेंस में मैंने मेकिंग लगवाया और आगे प्रेस लिखवाया, प्रेस का मतलब होता है इस्त्री करना, लेकिन जब पीछे मेकिंग लगेगा तो इसका मीनिंग हो जाता है इस्त्री करवाना। इसी तरह अगले जुमले में जो पॉलिश है उसका मतलब है पॉलिश करना, लेकिन पीछे मेकिंग है तो पॉलिश करवाना इसका मीनिंग हो जाता है। इसी तरह आगे वाटर है पानी देना, तो मेकिंग की वजह से पानी दिलवाना, अच्छा, आगे वॉश है फर्स्ट फॉर्म, पीछे मेकिंग है, तो वॉश का मतलब कपड़े धोना होता है, लेकिन इधर धुलवाना हो जाएगा। इसी तरह कुक जो है उसका मतलब पकाना है, लेकिन पीछे मेकिंग की वजह से पकवाना हो जाएगा। ये आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस के अंदर पॉजिटिव सेंटेंसेस का इस्तेमाल था। अब आपने अगले टेंस पे चलना है, लिखिए causative sentences with implied person in past continuous tense. Urdu में पहचान लिखिए, हेडिंग लिखिए उर्दू में पहचान। अगर उर्दू के फिक्रे के अंदर मौजूद सब्जेक्ट खुद से काम ना करे बल्कि किसी दूसरे शख्स से काम करवाए और जिस शख्स से काम करवाए उसका जिक्र जुमले में किया जाए और फिक्रे के आखिर में पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस वाली निशानियां हों, तो ऐसे फिक्रे पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस के causative sentences with implied person वाले होते हैं। स्टूडेंट देखिए, यहाँ पर सब कुछ वही है, सब्जेक्ट काम नहीं करता, किसी और से करवाता है, उसका जिक्र होता है, और पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस वाली निशानियाँ यानी रहा था, रही थी, रहे थे, रही थी। जब आपने मुझसे लेसन नंबर 17 पढ़ा था तो ये पास्ट कॉन्टिन्यूस की निशानियाँ वहाँ पर आपको मैंने समझाई थी। अगर आपने इसकी निशानियों को थारोली देखना है तो पास्ट कॉन्टिन्यूस जो है वो लेसन 17 पार्ट 1 के अंदर है, उसे आप पढ़ लीजिए। अच्छा, ये निशानियाँ आएंगी और फिर आगे मैंने क्या लिखवा है, तो ऐसे जुमले पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस वाले जो causative sentences with implied person वाले होते हैं। अब इनकी इंग्लिश कैसे होगी, हेडिंग लिखिए स्ट्रक्चर्स, अफर्मेटिव स्ट्रक्चर है, लिखिए subject plus was and were plus making plus object bracket में implied person plus first form of verb plus rest of the sentence. Student देखिए, सब्जेक्ट के बाद वाज वर और फिर मेकिंग, उसके बाद ऑब्जेक्ट वो होगा जिससे काम करवाना है यानी इंप्लाइड पर्सन, फिर जो फिक्रे में काम करवाना है फर्स्ट फॉर्म और rest of the sentence. Negative structure पे आ जाइए, subject plus was and were plus not plus making plus object bracket में implied person plus first form of verb plus rest of the sentence. Student सिर्फ इतना चेंज आया कि वाज वर के बाद नॉट आया, बाकी कोई चेंज नहीं है। इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर पे आ जाए, was and were plus subject plus making plus object bracket में implied person plus first form of verb plus rest of the sentence plus question mark. Was were शुरू में चला गया, बाकी कोई चेंज नहीं आया, एंड में क्वेश्चन मार्क लगाया। डबल इंट्रोगेटिव के स्ट्रक्चर पे आ जाए, वाई व्हेन वेयर हाउ और whom plus was and were plus subject plus making plus object bracket में implied person plus first form of verb plus rest of the sentence plus question mark. Student why when where how या होम जो भी आए सबसे पहले, फिर वाज वर, फिर सब्जेक्ट, फिर मेकिंग, फिर ऑब्जेक्ट। जो इंप्लाइड पर्सन होगा जिससे काम करवाना है उसको ऑब्जेक्ट बनाना है, फिर फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब जो फिक्रे में काम है उसको फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब के तौर पे इस्तेमाल करना है, आगे रेस्ट ऑफ द सेंटेंस यानी बाकी फिक्रा एंड में क्वेश्चन मार्क। ये स्ट्रक्चर भी हो गए। अब आपने जुमलों पे आ जाना है, लिखे वो अपनी बहन से कपड़े इस्त्री करवा रहा था, इंग्लिश सुनिए, he was making his sister press clothes. तो स्टूडेंट देखिए, यहाँ पर क्या है कि मेकिंग ये जो है ये कॉजेटिव वर्ब है, सब्जेक्ट के बाद वाज मेकिंग लगा, फिर आगे जिससे काम करवाना है हिज सिस्टर यानी इम्प्लाइड पर्सन वो ऑब्जेक्ट बना, फिर जो फिक्रे में काम है प्रेस और आगे द क्लोथ्स। अच्छा, अभी क्या करना है कि आपने सेकंड सेंटेंस पर आ जाना है। लिखिए, मैं अपने मुलाजिम से अपने जूते पॉलिश नहीं करवा रहा था। I was not making my servant polish my shoes. Student देखिए, आई सब्जेक्ट है, वाज नॉट मेकिंग ये नेगेटिव सेंटेंस है तो नॉट आया, और मेकिंग के बाद ऑब्जेक्ट माई सर्वेंट जिससे काम करवाना है, फिर polish first form of verb जो काम करवाना है वो फर्स्ट फॉर्म, और फिर आगे माई शूज़, बाकी आगे जुमला लिखा गया। नेक्स्ट सेंटेंस पे चलते हैं। क्या वो माली से पौधों को पानी दिलवा रहा था? इंग्लिश सुनिए, was he making the gardener water the plants. Student was शुरू में आया, ही सब्जेक्ट, फिर मेकिंग द गार्डनर जिसे काम करवाना है, गार्डन जो गार्डनर है, और फिर आगे हमने फर्स्ट फॉर्म लगाई वाटर, और फिर बाकी फिक्रा लिखा गया। नेक्स्ट सेंटेंस, तुम अपने कपड़े धोबी से क्यों धुलवा रहे थे? इंग्लिश सुनिए, why were you making the washerman wash your clothes. देखिए स्टूडेंट्स कि हमने क्या किया, इधर वाई सवालिया जुमला बनाने के लिए आया, फिर आगे वर, फिर यू सब्जेक्ट है, फिर मेकिंग, फिर जो इम्प्लाइड पर्सन है वॉशरमैन, द वॉशरमैन आया, फिर कपड़े धुलवाना है वो फर्स्ट फॉर्म वॉश, और आगे बाकी फिक्रा। लास्ट सेंटेंस पे चलते हैं। कौन बावर्ची से खाना पकवा रहे थे? इंग्लिश सुनिए, who were making the cook cook food. Student देखिए, हु सब्जेक्ट है, ये ज़्यादा लोगों के लिए आया, वर आया, मेकिंग आया, और फिर आगे जिससे काम करवाना है द कुक, फिर फर्स्ट फॉर्म जो काम करवाना है यानी पकवाना वो कुक आया, आगे फिर rest of the sentence. Student ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस के अंदर भी इस्तेमाल इसका ख़त्म हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट टेंस के ऊपर। लिखिए causative sentences with implied person in future in continuous tense. ये आपने हेडिंग लिखी, अब नीचे सब हेडिंग लिखिए उर्दू में पहचान। लिखिए अगर उर्दू के फ़िक्र में मौजूद सब्जेक्ट खुद से काम ना करे बल्कि किसी दूसरे शख्स से काम करवाए और जिस शख्स से काम करवाए उसका जुमले में जिक्र किया जाए और फ़िक्रे के आखिर में फ्यूचर कॉन्टीन्यूस टेंस वाली निशानियाँ हों, तो ऐसे फ़िक्रे फ्यूचर कॉन्टीन्यूस टेंस के causative sentences with implied person वाले होते हैं। स्टूडेंट देखिए, हमने इधर वही सब कुछ कि सब्जेक्ट ने खुद काम नहीं करना, किसी से करवाना है, उसका जिक्र फ़िक्रे में करना है और निशानियाँ फ्यूचर कॉन्टीन्यूस टेंस वाली हों, यानी रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, रही होंगी, रहा होगा, रही होंगी, रहे होगे, रही होगी। ये लेसन नंबर 21 के अंदर मैं आपको फ्यूचर कॉन्टीन्यूस टेंस पढ़ा चुका हूँ, वहाँ पर निशानियाँ आप देख सकते हैं। और ऐसे फिक्रे मैंने बोला फ्यूचर कॉन्टीन्यूस टेंस के causative sentences with implied person वाले होते हैं। अब इसकी इंग्लिश कैसे की जाती है जुमलों की, हेडिंग लिखिए स्ट्रक्चर्स, नीचे अफर्मेटिव स्ट्रक्चर लिखिए। पहला, Subject plus shall be and will be plus making plus object bracket में implied person plus first form of verb plus rest of the sentence. Student subject के बाद शैल बी विल बी आता है कॉन्टिन्यूस टेंस में, जो फ्यूचर कॉन्टिन्यूस है, फिर आगे मेकिंग, फिर जो ऑब्जेक्ट है जिससे काम करवाना है इम्प्लाइड पर्सन, फिर जो जुमले में काम होगा फर्स्ट फॉर्म और rest of the sentence. Negative structure पे आ जाइए, subject plus shall not be और will not be plus making plus object bracket में implied person plus first form of verb plus rest of the sentence. सिर्फ शैल विल के बाद नॉट आया, बाकी कोई चेंज नहीं आया। इंट्रोगेटिव स्ट्रक्चर पे चलते हैं, शैल या will plus subject plus making plus object bracket में इंप्लाइड पर्सन, शैल या will plus subject plus be plus making plus object bracket में implied person plus first form of verb plus rest of the sentence plus question mark. Student देखिए, शैल विल शुरू में आया, सब्जेक्ट के बाद बी आया, फिर मेकिंग आया, फिर ऑब्जेक्ट इंप्लाइड पर्सन जो होता है, फिर जो जुमले में काम करवाना है first form rest of the sentence question mark. देखें शैल विल सिर्फ शुरू में गया, बाकी कोई चेंज नहीं आया, एंड में क्वेश्चन मार्क लगाया। डबल इंट्रोगेटिव पे चलते हैं, वाई व्हेन वेयर हाउ और हुम, ये जो है सबसे पहले आएंगे, फिर शैल या विल आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर उसके बाद बी मेकिंग, फिर ऑब्जेक्ट जिससे काम करवाना है इंप्लाइड पर्सन यानी, फिर जो जुमले में काम करवाना है first form rest of the sentence question mark. Student ये उर्दू में पहचान स्ट्रक्चर हो गए। अब एग्जाम्पल पे चलते हैं। वो अपनी बहन से कपड़े इस्त्री करवा रहा होगा। इंग्लिश सुनिए, he will be making his sister press his clothes. भाई सब्जेक्ट के बाद विल बी मेकिंग और हिज सिस्टर जिससे काम करवाना है इंप्लाइड पर्सन वो ऑब्जेक्ट है, फिर फर्स्ट फॉर्म जो प्रेस है वो फिक्रे में काम करवाया और आगे बाकी फिक्रा लिखा गया। नेगेटिव सेंटेंस ले लेते हैं, लिखें मैं अपने मुलाजम से जूते पॉलिश नहीं करवा रहा हूँगा। इंग्लिश सुनिए, I shall not be making my servant polish my shoes. I subject, फिर शैल नॉट बी मेकिंग और फिर जिससे काम करवाना है वो ऑब्जेक्ट यानी माई सर्वेंट, फिर जो फिक्रे में काम है फर्स्ट फॉर्म पॉलिश और माई शूज़। आगे क्या है जी, इन इंट्रोगेटिव सेंटेंस की एग्जांपल ले लेते हैं। क्या वो माली से पौधों को पानी दिलवा रहा होगा? इंग्लिश सुनिए, will he be making the gardener water the plants. Will आया, सब्जेक्ट ही आया, बी आया, मेकिंग आया, जिससे काम करवाना है द गार्डनर आया, फिर जो काम है वाटर पानी दिलाना और द प्लांट्स। भाई नेक्स्ट सेंटेंस में चलते हैं, तुम धोबी से अपने कपड़े क्यों धुलवा रहे होगे? इंग्लिश सुनिए, why will you be making the washerman wash your clothes. ये स्टूडेंट देखिए वाई आया, फिर विल, फिर यू बी और फिर मेकिंग द वॉशरमैन ऑब्जेक्ट, फिर फिक्रे में कपड़े जो धोना है काम वो फर्स्ट फॉर्म वॉश और आगे बाकी फिक्रा।
लास्ट सेंटेंस पे चलते हैं। कौन बावर्ची से खाना पकवा रहे होंगे? इंग्लिश सुनिए, who will be making the cook cook food. Student देखिए यहाँ पर हु सब्जेक्ट आया, will be making आया और द कुक जो है यानी बावर्ची जो इम्प्लाइड पर्सन है और फर्स्ट फॉर्म जो फिक्रे में पकाना है वो कुक और आगे एंड में फूड लिखा गया। स्टूडेंट्स ये सब कुछ था इस वीडियो लेक्चर के अंदर। मैंने आपको तीन टेंसेज यानी present continuous tense, past continuous tense और फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस के अंदर पॉजिटिव सेंटेंसेस का इस्तेमाल सिखाया। मुझे उम्मीद है आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर ये मेरा लेक्चर पसंद आ गया है आपको तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो से इतना ही। अल्लाह हाफिज़।